Hey guys, welcome to disabilities and associated subjects. मेरा नाम है सुरभि गुप्ता और आज हम 2.1 के टॉपिक को कवर करेंगे, कॉग्निटिव थ्योरी, यानी कि आज हम जीन पियाजे को पढ़ने वाले हैं। मैंने इससे पहले जो टॉपिक्स हैं वो अपनी प्रीवियस वीडियोस में कवर किए हुए हैं। जिन्होंने नहीं देखा है वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अपने कोर्स वाइज वीडियोस को सर्च कर सकते हैं टॉपिक के अकॉर्डिंग। अगर आपने पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसके अलावा हमारे सोशल मीडिया हैंडल से जहाँ पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, चैनल से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं वो आपको वहाँ मिल जाएंगी। ये जो व्यक्ति आपको दिख रहे हैं स्माइल करते हुए, ये हैं जीन पियाजे। ये एक स्विस साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी दी थी, जो कि इतनी फेमस हुई कि आज तक हम उसको पढ़ते आ रहे हैं। इन्होंने बताया कि बच्चे का जब जन्म होता है और एडल्टहुड तक किस तरीके से उसके डेवलपमेंट, cognitive development होता है, किस तरीके से उसका संज्ञानात्मक विकास कार्य करता है, किस तरीके से वो चीज़ों को सीखता है, किस तरीके से चीज़ों को डील करता है, तो ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई। इन्होंने दो चीज़ों के बारे में बताया, एक तो कॉग्निटिव प्रोसेस और एक कॉग्निटिव स्टेज जो होती है। तो पहले हम कॉग्निटिव प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला है स्कीमा, यानी कि जो यानी कि जो हमारी नॉलेज होती है वो पैकेट्स के रूप में होती है, पैकेट्स फॉर्म में होती है, जो हमारे माइंड में सेव हो जाती है। या फिर कहें कि बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं नॉलेज के, जो छोटे-छोटे रूप में हमारे माइंड में सेव हो जाते हैं और जब काम आता है तब उसका हम यूज़ करते हैं। जैसे कि आपको किसी ने बता दिया या एक बच्चे को बताया गया कि चार पैर वाला और एक पूंछ वाला डॉगी होता है, तो बच्चे के दिमाग में ये स्कीमा बन गया कि हाँ, इस तरीके से दिखने वाला हर जानवर कौन होता है, एक डॉग होता है। उसके बाद उन्होंने बताया अडप्टेशन, जिसके अंदर एसिमुलेशन और एकोमोडेशन दोनों ही आते हैं। अडप्टेशन की जब बात करते हैं तो transition from one stage to another, यानी कि अगर एक चीज़ का स्कीमा आपके अंदर बन गया, आपके दिमाग में बन गया, उसके बाद उसको छोड़कर दूसरी स्टेज पे जाना, अडप्ट करना किसी चीज़ को, उसको छोड़ के या करना किसी चीज़ को, यानी कि ट्रांजिशन एक फॉर्म एक स्टेज से दूसरी स्टेज पे जाना, उसको हम आगे समझते हैं। पहले एसिमुलेशन को जानते हैं। एसिमुलेशन का मतलब होता है जो नॉलेज आपके अंदर है, जो स्कीमा आपके अंदर एग्जिस्ट करता है, उसको उसका यूज़ करना न्यू सिचुएशन में। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे मान लीजिए आप एक बच्चे को बताया गया कि चार पैर वाला और एक पूंछ वाला डॉग होता है, तो उसने कैट को अगर देखा तो उसने देखा कि उसके भी चार पैर हैं, एक पूंछ है, तो वो उसको भी डॉग बोलेगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो उसका एग्जिस्टिंग स्कीमा है पहले से कि चार पैर और एक पूंछ वाला डॉग होता है, तो उसने उसको न्यू सिचुएशन पे भी अप्लाई किया। जब उसने कैट को देखा तो उसको लगा कि ये भी क्या है, डॉग, क्योंकि उसके अंदर एक स्कीमा पहले से बन चुका था, तो उसने न्यू सिचुएशन में उसको लागू करने की या डील करने की कोशिश की।
एकोमोडेशन की जब बात करते हैं तो जो एग्जिस्टिंग नॉलेज होती है पहले से, यानी कि जो स्कीमा पहले से बना हुआ है उसका कोई यूज़ नहीं है। जब आप, जब उस बच्चे ने कैट को डॉग बोला तो उसके पेरेंट्स ने बोला कि नहीं बेटा ये कैट डॉग नहीं है, ये क्या है, कैट है ये। तो क्या हुआ, जो एग्जिस्टिंग नॉलेज थी पहले से उसके दिमाग में कि इस तरीके से दिखने वाला जो एनिमल होता है वो डॉग होता है, जब पेरेंट्स ने उसको मना किया तो न्यू सिचुएशन आ गई। तो उसने कहा कि जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसका कोई भी यूज़ यहाँ पे न्यू सिचुएशन में नहीं है। तो फिर उसने क्या सोचा कि उसको अपने स्कीमा में चेंज की ज़रूरत है कि इस तरीके से जो दिखता है, जो इस तरीके का होता है वो क्या होती है, कैट होती है। तो अडप्टेशन में ही एसिमुलेशन आता है, एकोमोडेशन आता है। यानी कि पहले क्या था कि उसने समझा कि चार पैर एक पूंछ वाला डॉग होता है, वो पहली स्टेज थी। जब एसिमुलेशन की प्रोसेस हुई, जब एकोमोडेशन की प्रोसेस हुई, तो उसने क्या किया, अपनी स्कीमा में चेंज किया। जब एग्जिस्टिंग नॉलेज का कोई भी यूज़ नहीं हुआ तो उसने चेंज किया। तो अब क्या हुआ कि पहली स्टेज से जो स्कीमा बना हुआ था वो दूसरी स्टेज पे गया, नेक्स्ट स्टेज पे ट्रांजिशन हुआ कि इस तरीके से दिखने वाला होता है, अब वो इस तरीके से दिखती है, वो होती है कैट। तो उसमें दोनों में डिफरेंस करने लगा वो, उसने न्यू स्कीमा क्रिएट कर लिया। इसके बाद बात करते हैं कौन-कौन सी स्टेज के बारे में पियाजे बात करते हैं। उन्होंने डेवलपमेंट की चार स्टेज दी हैं cognitive development की, जिसमें पहली है सेंसरी मोटर स्टेज, जिसमें जी बर्थ से दो वर्ष की आयु के बच्चे आते हैं। उसके बाद उन्होंने बताया प्री ऑपरेशनल, जिसमें दो से लेके सात वर्ष के जो बच्चे होते हैं आते हैं। कॉन्क्रीट में सात से बारह और फॉर्मल में जो बारह साल के बच्चे होते हैं और उनसे ज़्यादा उम्र के जो होते हैं वो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में आते हैं। एक एक करके हम इन सभी को समझेंगे। सेंसरी मोटर स्टेज की जब हम बात करते हैं तो हमारा मतलब होता है बर्थ से लेके दो साल तक के जो बच्चे होते हैं उनके बारे में हम बात कर रहे हैं। इस स्टेज को बैबलिंग स्टेज भी कहा जाता है, यानी कि बच्चे बाबा, मामा, पापा इस तरीके जो वर्ड होते हैं उनको बोलना शुरू कर देते हैं। सेंसेस आर टीचर, यानी कि बच्चे सेंसेस के थ्रू सीखते हैं चीज़ों को, जैसे कि सुनकर, है ना, और टेस्ट करके चीज़ों को सीखते हैं। लैंग्वेज तब तक उनकी डेवलप इतनी नहीं होती है। जब हम स्टार्टिंग की बात कर रहे हैं बर्थ से सिक्स मंथ तक की, तो सेंसेस से वो सीखता है। इमिटेटिव बिहेवियर होता है, यानी कि बच्चा नकल करता है अपने बड़ों की, जैसे माँ कर रही है बच्चे भी करते हैं कि मैं भी इस तरीके से करूँगी या इस तरीके से करूँगा। ऑब्जेक्ट परमानेंस की बात करते हैं तो छः महीने से पहले तक के बच्चे बच्चे की जो जो टाइम होता है उसमें ऑब्जेक्ट परमानेंस डेवलप नहीं होता। ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं डेवलप होता, इसका मतलब है कि अगर बच्चे को जो छः महीने से पहले तक का है उसको आपने कुछ दिखाया तो उसको लगेगा कि वो है, और अगर आपने उसको अपने पीछे छुपा लिया तो उसको लगेगा कि वो चीज़ दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती, यानी कि ऑब्जेक्ट परमानेंस उसके अंदर नहीं होता। इसी प्रकार जब बच्चा इस छः महीने के दायरे से आगे निकलता है, तब आपने कोई चीज़ छुपाई, दिखाई उसको, उसने देखा और आपने उसको ब्लैंकेट के नीचे दुबका दिया, तो बच्चा समझ जाएगा कि वो चीज़ गायब नहीं हुई है, वो अभी भी है, और वो समझ जाएगा कि वो ब्लैंकेट के नीचे है। तो ऑब्जेक्ट परमानेंस बच्चे के अंदर इस उम्र के दायरे में डेवलप हो जाता है। उसके बाद प्री ऑपरेशनल की बात करते हैं, जिसमें दो से लेकर सात वर्ष के जो बच्चे होते हैं इस उम्र में आते हैं, इस दायरे में आते हैं, इस स्टेज में आते हैं। सेंट्रेशन की जब हम बात करते हैं तो बच्चा जो होता है वो किसी भी सिचुएशन में एक वक्त पे सिर्फ एक एस्पेक्ट के साथ ही एक सिचुएशन को देख सकता है, उस पर फोकस कर सकता है। कहें कि एक टाइम में वो एक ही काम कर सकता है, इस तरीके से कह सकते हैं। ईगोसेंट्रिज्म, ये ईगोसेंट्रिस्ट लिख दिया है, ईगोसेंट्रिज्म है, जिसमें बच्चा क्या होता है कि जो भी सिचुएशन है उसके अंदर एबिलिटी क्रिएट नहीं होती कि वो different different point of view से चीज़ों को समझ सके, चीज़ों को देख सके। सिंबॉलिक एक्सप्रेशन की बात करते हैं तो अगर बच्चा क्या करता है, वो खुद से सेल्फ कॉन्सेप्ट बना लेता है खुद के, जैसे कि अगर आपने उसको एक बार बिल्डिंग ब्लॉक्स बना के दिखा दिए तो बच्चा खुद से ट्राई करेगा कि अच्छा मैं इसको इस तरीके से अरेंज करने की कोशिश करता हूँ। एनिमिज्म की बात करते हैं तो बच्चे के अंदर ये चीज़ होती है कि जो नॉन लिविंग थिंग होती है वो उनको भी सजीव मानने लगते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो लड़कियां होती हैं वो डॉल को उन्हें लगता है कि वो लिविंग है, वो उनको खाना खिलाती हैं, उनको सुलाती हैं, अगर वो गिर जाती है तो उन्हें लगता है कि चोट लग गई है, वो रोने लगती हैं। तो इस तरीके की चीज़ें बच्चों के अंदर होती हैं। आर्टिफिशियलाइज की जब बात करते हैं तो उसमें क्या होता है कि बच्चों को लगता है कि जो नेचुरल कंपोनेंट्स हैं वो लिव, वो ह्यूमन मेड हैं, जैसे कि पेड़ है कि इंसान ने बनाए हैं, उनको लगता है कि जो क्लाउड्स हैं वो इंसान ने बनाए हैं, जो पहाड़ हैं वो इंसान ने बनाए हैं। तो इस तरीके की चीज़ें उनके अंदर होती हैं। इरिवर्सिबिलिटी की बात करते हैं तो अगर बच्चे को कहा गया वो वापस नहीं आ पाता, जैसे अगर बच्चों को कहा गया कि अगर आप इस तरीके से आगे बढ़ रहे हो और अगर आपको वापस आना है, ये बच्चा है उसे कहा कि आप इस तरीके से चीज़ आगे जा रहे हो इस डायरेक्शन में और आपको वापस आना है तो चला जाएगा, लेकिन वो वापस नहीं आएगा। इरिवर्सिबिलिटी होती है, वो बैक नहीं कर सकता, उसमें वापस नहीं आ सकता। इसके आगे बात करते हैं तो थर्ड स्टेज है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल, जो कि सात वर्ष से लेके बारह वर्ष की आयु के बच्चे इसमें आते हैं। उनके अंदर कंजर्वेशन आ जाता है, जैसे कि अंडरस्टैंडिंग आ जाती है रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास की। जैसे इस स्टेज में बच्चों को समझ में आ जाता है कि शेप चेंज होने से उसका वॉल्यूम चेंज नहीं होगा, अगर कोई जो लिक्विड है उसकी सेम क्वांटिटी है तो। इससे पहली वाली स्टेज में बच्चों को लगता है अगर उनसे कहा जाएगा कि इन दोनों में से कौन सी ये मान लीजिए पानी है इनमें, तो उनसे बोला जाता है कि किस में पानी ज़्यादा है, तो वो इसका आंसर ये देंगे प्री ऑपरेशनल स्टेज में। लेकिन जब कॉन्क्रीट में उसकी बात करेंगे तो वो समझ जाते हैं कि शेप चेंज होने से जो वॉल्यूम है वो चेंज ज़रूरी होता नहीं है।
इसके अलावा रिवर्सिबिलिटी बच्चे के अंदर आ जाती है, यानी कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पहले उसको अगर कहा जाए कि आप इस तरीके से आगे बढ़ रहे हो, आपको वापस कैसे आएंगे आप, तो वो बता देगा कि अब वो समझ जाता है कि इरिवर्सिबिलिटी पहले जो नहीं थी वो फिर आ जाती है उसके अंदर। क्लासिफिकेशन उसके अंदर डेवलप हो जाता है, जैसे कि अगर उसको कहा जाए कि लिविंग और नॉन लिविंग उसको समझा दिया जाए एक बार, तो वो फिर इजीली बता सकता है कि लिविंग क्या है और नॉन लिविंग क्या है, यानी कि प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग वो अलग अलग चीज़ों को अलग अलग बता सकता है। ट्रांसिटिविटी की बात करते हैं तो अगर उसको कुछ दे दिया जाए तो वो उनको अरेंज कर सकता है उनकी हाइट के अकॉर्डिंग। अगर उनको बोला जाए कि इसको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाइए तो वो चीज़ उसके अंदर आ जाती है। डिसेंट्रेशन आ जाता है, यानी कि उनके अंदर एक से ज़्यादा एस्पेक्ट डेवलप हो जाते हैं कि किस तरीके से चीज़ों को समझ सकते हैं और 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 किस तरीके से समझ सकते हैं, एक से ज़्यादा मतलब एस्पेक्ट उनके अंदर डेवलप हो जाते हैं एक समय पे। और इस एज को हम लेटर चाइल्डहुड और प्री गैंग एज भी कहते हैं। कॉन्क्रीट लॉजिकल थिंकिंग बच्चे के अंदर आ जाती है। अच्छा, कॉन्क्रीट से मतलब होता है मूर्त, यानी कि अगर बच्चे के सामने कोई भी ऑब्जेक्ट दिखाकर कार्य किए जा रहे हैं तो वो उसको इजीली समझ सकता है, है ना। हाइपोथेटिकली वो चीज़ों को यानी कल्पनाओं में वो चीज़ों को इस स्टेज में नहीं समझता है। इसके बाद हम बात करते हैं फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज की, जो कि बारह या बारह से अधिक उम्र के जो बच्चे होते हैं वो इस क्राइटेरिया में इस स्टेज में आते हैं, जिनके अंदर लॉजिकल थिंकिंग डेवलप हो जाती है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, रीजनिंग वो कर सकते हैं। इसका मतलब है एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की जब हम बात करते हैं उसका मतलब होता है ज़रूरी नहीं है कि आपको सामने कुछ चीज़ें दिखाई ही जाए तब आप उसको सोच पाएँ, तब आप उसको समझ पाएँ। आप सिर्फ सोच सकते हैं। जो बच्चे मैथ और फिजिक्स पढ़ते हैं बोलते हैं लेट कंसीडर, फिजिक्स में हमेशा ही कंसीडर किया जाता है, वो चीज़ें नहीं होती हैं। तो इस तरीके से जो कल्पनाओं में जो इमेजिनेशन कर सकते हैं, लॉजिकल थिंकिंग होती है, वो फॉर्मल ऑपरेशनल में आती हैं। क्रिएटिव थिंकिंग डेवलप हो जाती है, डाइवर्जेंट थिंकिंग, हम बहुत बहुत तरीक़ों से चीज़ों को सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि उनको सामने दिखाकर ही किया जाए, वो सिर्फ कल्पनाओं में ही चल सकता है, है ना। ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। इसके अलावा पियाजे ने बच्चों को लिटिल साइंटिस्ट कहा है और उन्होंने ये भी कहा है कि बच्चे के अंदर विचार पहले आते हैं और भाषा बाद में आती है। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thanks for listening. If you like the video please share. जय हिंद।